हाई गाईज कैसे हैं आप लोग गाईज इस वीडियो में हम एलकोहल का आई पीएसे नॉमनकलेचर देखते हैं राइट गाईज एलकोहल बेसिकली हम रो एच से रिप्रेजेंट करते हैं जिसमें आर कोई भी एलकाईल कोई साइकलिक इस त्रक्शे उयर कोई भी एरोमेटिक लाइक बेंजीन या बेंजाईल भी हो सकता है या इनका मिक्स भी हो सकता है उसमें देख सकते हैं जो इलकोहल हैं उसमें ओएच गृूप होता है OH functional group होता है जो कि basically alcohols के main जो characters हैं या properties हैं वो define करता है Now जो hydroxyl ये group है किसी जब भी आपका किसी carbon के साथ attach होगा तो उनको हम alcohols बोल देते हैं जैसे इन example में तो ये है basically guys आपका alcohols Also alcohols का जो functional जो general formula है हम Cn H2N plus 1 OH से represent करते हैं यानि कोई गरूप होगा आपका तो उसमें number of carbons ही होगा जहां पे N equals to 1, 2, 3 कुछ इस तरह होगा इसको मैं दुबार से Cn H2N plus 2 O भी लिख सकता हो यानि जो H है इस H में add होगा So आप confused मतो हो So हम स्टार्ट करते हैं basically alcohols से So इस वीडियो में guys हम Alephatic, Cyclic and Aromatic जो nomenclature है compounds alcohols वह पढ़ेंगे one by one So cyclic, Alephatic and Aromatic Aromatic में basically हम Benzene के जो derivatives होंगे जिसमें Phenol जिसे बोलते हैं वह देखेंगे basically So start करते हैं with Alephatic Now guys जैसे मैंने आपको बताया कि जो alcohols हैं उसको हम ROH लिखते हैं Now Alephatic में guys जो R होगी वह chain structures होंगे, single chain structures होंगे कुछ इस तरह से जिसमें carbon chain होगी Right, तो जो इसका rule है basically वह मैं आपको बहुत ही basic example से बताता हूं और धीर धीर आप examples करते रहें और improve हम एक-एक step आगे बढ़ते रहें अगर मैं इस example को देखता हूं जिसमें R की value यह methyl आ गई इसको name कैसे करूँगा Right, तो guys जब भी आपका alcohols होंगे उनका nomenclature करने के लिए आप सबसे पहले carbon की chain देखें longest carbon chain देखेंगे containing that OH group Right, तो इसमें basic एक ही carbon की chain है अब क्या करेंगे उसका alkane plus and में आप O, L, all लिखेंगे Right, तो alcohol से all आ गया, all जब भी यह functional group की तरह represent करेगा मतलब अगर कोई chain है आपकी अगर उसमें कोई दूसरा group present है लेकिन वो priority order में hydroxyl group से नीचे है तो हमेशा OH के लिए all लिखा जाएगा I hope आपको इस समझ माया होगा लेकिन just FYI अगर OH आपका prefix की तरह यूज होगा Right, आप आगे-आगे steps जो वीडियोज होगी इनमें देखेंगे, इसमें Now, alkane plus all क्योंकि E और O दोनों वोवल है, E को हटा देंगे Right, तो यहां पर आपका जो नाम आ जाएगा So, अगर इस case में देखें, यह CS3 यान इसका गर मैं बना हूँ तो methane बनता है Right, तो methane plus all E हट जाएगा तो क्या नाम आ जाएगा? Methanol Right guys, यह बहुत ही basic example है, दूसरा question देखते हैं Now guys, मैं बिल्कुल basic से start कर रहा हूँ, end में आते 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 आप सब तरह की questions में solve कर पाएगे अगर यह देखू guys, तो मैं आपको बताया longest carbon chain देखें Right, उसमें basically जो numbering start होगी guys, वो that from that carbon होगी carbon, जो OH group आपको attached है Right, और अवे जाएगी, अगर आप इसका nomenclature करेंगे तो क्या होगा? मैंने आपको बताया, LKNol याने LKNol, LKN plus all तो इसमें क्या होगया? यह आ गया, इथेन से बना, इथे Nol Right, all represent करता है LKNol को इसको guys हम, इथेन-1 all भी लिख सकते हैं और 1 यह represent करता है कि जो OH की position कहां पे हैं? अगर आप इस question में देखें, तो अगर OH या इसमें भी attach होता है, तो कोई difference नहीं होता इसके बजाए, लेकिन अगर आप इस question को देखें, तो इसमें अगर आप इन दोनों को देखते हैं, तो आपको difference समझमाएगा, इस 1 की महता है, अगर आप इसको अगर नेम करें guys, मैंने आपको बताया, तो 1, 2 and 3 यह नाम होग होगा guys, propanol, अगर मैं 1 होगा तो 1 replace कर सकता हूँ, अगर इस से लिए का मतलब है direct की, 1 propanol या propan, 1 all या lihata भी सकता हूँ, right, तो मैं इसको लिखूँगा, propan, I hope आपको समझना रहो guys, 1 all, represent कर रहा है कि जो मेरा hydroxy group है, वो at number 1 carbon पे attached है, longest chain के, अगर अगर अब दूसरा case दे हो guys, यहां तो represent नहीं होगा ता, अगर इसमें देखूँ, तो जो counting start होगी, यहां से start कर देता हूँ, क्योंकि, अचा आप यह याद रखिए, अब next question में देखेंगे, कि जो counting अगर OH होगी, वो nearest carbon से start करेंगे, कैसे अब यह next question में देखेंगे, अभी इसको nomenclature करते हैं, so 1 2 and 3, तो इसका नाम कैसे करेंगे आप, प्रोपेन, right, हाइफन, 2 पे आपका वो जुड़ा है, OH याने प्रोपेन 2 ओल, या 2 हाइफन प्रोपेन ओल भी लिख सकते हैं, फिलाल के लिए, right, now, यह जो next question है, आप इसे देखिए, अब इसमें क्या करेंगे, अगर आप लगिन, या तो आप नंबर यहां से start कर सकते हैं, 1, 2, 3, and 4, या आप नंबर यहां से start कर सकते हैं, 1, 2, and 3, and 4, अगर आप नीचे वाला start करते हैं, तो इसका नाम क्या होगा? but butane-2-all और अगर आप उबर वाला यूज़ करने है तो क्या होगा butane-3-all ना इन दोनों में से कौन सा correct है now जब भी guys कोई भी आपको function group होता है या इस in this case OH होगा तो वो lowest possible number उसको मिलना चाहिए now इस case में देखें तो lowest possible number 2 है लेकिन उपर के case में lowest possible number 3 है तो इसका मतलब ये गलत है और ये सही है so हम जो nomenclature उसकरेंगे नीचे वाला lowest possible और उसका correct answer है butane-2-all now अगर हमारे alcohol में कोई भी substitute जुड़ा है ब्रांच जुड़ा है तो guys वही basic rule सबसे पहले अलकेन आपका होता है longest chain जो होगी आपकी parent चेंजी से बोलते है उसके end में आप all जोड़ देंगे now अगर ब्रांच भी है हमारे किसी chain में तो उसमें आप जो ब्रांच होगी उससे पहले लिखेंगे उसकी position अगेन अब इस case में देखें आप तो जो number start करेंगे याने counting जो positions की mark करेंगे सबसे ज़्यादा आपको पता होना चाहिए कि जो functional group अगर present है उसकी preference ज़्यादा होती है ब्रांच से राइट आप यह आद रहें तो क्योंकि इस chain में OH जो है उसकी जो preference और order है वो highlight से ज़्यादा है गाइस में जो basic rules है उसकी एक अलग से video मना रहा हूँ उसमें अगर आपको यह confusion है तो आप उससे देखें ताकि आपके सारी confusion clear हो रहेंगे right so I hope आपके चीज़े समझ में आते हूँ हूँ क्योंकि functional group का priority branch जो होती है किसी से ज्यादा है तो number हम इस तरह से करेंगे कि जो functional group है वो lowest position number पा है तो अगर यहां से number start करेंगे तो one two three four five number आएगा तो वो possible नहीं है हम यहां से start करेंगे one two three four and five इस तरह से number करेंगे तो अगेन आपका नाम क्या होगा पहले branch आएगी याने four hyphen bromo right four bromo end में alcanol आ जायागा याने यह कितने जायागा five carbons का है और four bromo या आपको इसको दुबार से यह भी लिख सकते हैं कि four bromo पैंट हाइफन पैंटेन सॉरी पैंटेन हाइफन वन और रैट गाइस तो यह जो हमारा o है उसकी position है I hope आपके चीजे समझवाई होगी अब तक equation और देखते हैं इस पर अगर इस case में देए guys तो जो oh है हमारा तो middle में एकदम right so अगर number मैं चाहें यहां से start कर सकता हूँ one two three four and five three यहां पाएगा यहां मैं यहां से start कर सकता हूँ one two three four and five आएगा तो on all cases जो oh है मेरा mid में आ रहा है three position में लेकिन अब मैं कौन सा इसमें नाम यूज करूँ क्योंकि second position पे bromo attached है and fourth position पे chlorine attached है अब क्या करें इस case में guys alphabetic order use होगा right क्योंकि दोनों halides है in this case जो भी ABCD में bromo या chloro जो भी पहले आएगा उसको हम पहले लिख देंगे याने ABCD में B पहले आता है bromo का and chloro का C बाद में आता है तो याने हम क्या करेंगे नीचे वाला order prefer करेंगे जिसमें जो bromo है वो lowest number पाएगा right guys so यह cancel हो जाएगे जिससे यह two position पहा जाएगा तो इसका नाम क्या हो जाएगा guys two bromo hyphen four hyphen chloro right pantane hyphen three all right guys या इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ two bromo four chloro hyphen three pentanol right three यह बता रहा है कि third position पर आपका वह चुड़ा है right guys आया है होप आपको यह चीज़े सवन मातिर आ रहे हैं अब तर और आगे देखते हैं now guys अगर आप इस question को देखें यह बहुत ही अच्छा question है इसमें जो longest chain अगर आपको देख पा रहे है तो यह मुझे दिख रही है कुन सी यह वाल जिसमें one two three four five six seven eight nine ten carbon की chain है right दूसरी जो carbon की chain मुझे दिख रही है वो यह दिख रही है जिसमें one two three four five six seven eight carbon की chain है right और जो एक और मुझे कार्बन की chain दिख रही है वो यह दिख रही है जिसमें one two three four five six seven की carbon chain है याने longest chain आपकी जो हुई यह है दूसरी यह है और last में यह carbon की chain है अब हम क्या use करेंगे इसमें now guys इसमें वह है कि जब भी आप longest जो chain होगी अभी तक तो आपकी एक single chain थी आप longest chain या parent chain उस तरह से select करते हैं जिसमें आपका जो functional group है is present right और functional group में को अगर possible right guys if possible याने जो main longest chain है उस carbon पर होगी जिस पर जो carbon basically longest chain आप इस तरह से select करेंगे जिसमें वह carbon होगा जो कि direct oh से attached है right याने to be more clear अगर आप guys यह suppose यह carbon chain चूज करते हैं जो longest chain देख लिए तो अगर आप इसमें यह देखें कि जो आपका oh है वो direct attached नहीं है बलकि यहां पर cs3 group attached है यह cs3 है right तो यह longest chain नहीं है लेकिन अगर क्या होता कि यह suppose oh आपका group इस पर attached जोटा direct तब इस case में यह longest chain हो सकती थी possible लेकिन क्योंकि इस case में जो आपका यह जो oh group है वो direct attached नहीं है तो इसलिए यह longest chain नहीं होगी longest chain क्या यह होगी यह भी नहीं होगी क्योंकि इस case में भी जो oh है वो direct की main chain के carbon से नहीं है टेस्ट है इसलिए जो आपकी longest chain आप जो select करेंगे वो यह वाली करेंगे right हमार पर कोई option नहीं है now how to number it again अगर possible है तो lowest possible number आपको उस oh group के जो carbon है उस पर देना याने इसमें one पर ही आ रहा है two three four five six and seven carbon की chain हो जाएगी again guys same rule apply होता है कि जिसमें branch right plus एल के नोल आप डाल देंगे तो अगर आप इसमें main chain का भी पहले नाम लिखे तो क्या जाएगा यह जाएगा is heptanol heptan one all right suppose now I chain की बारी तो chain को आप कैसे use करेंगे suppose आप chain guys एक मैं आपको बताता नाम जो यह chain है आपकी यह carbon से attached है right main इसका आपको नाम देना है तो guys सबसे पहला आप इसका alkene बनाया यह alkene बनाया और बाद में उसमें e हटा के i'll जोड दीजिए right e minus कर दीजिए जैसे alkene है alkene हटा दीजिए तो alkene i'll आ जाएगा i'll जोड दिया right alkene होता है तो e हटा दीजिए तो alkene के बजाए y'll जोड दीजिए तो इस तरह से आपके substituent add हो जाते है right now इस case में आपको अगर इसका नाम देंगे तो कैसे होगा one two three and four याने इसका जो नाम होगा two methyl चार कार्बन के तो ब्यूटेन याने ब्यूटाइल two methyl ब्यूटाइल और किस कार्बन पर जुड़ा है यह second main chain से जुड़ा है तो two hyphen two methyl butyl right heptane one all यह हो गया इसका नाम i hope आपको guys यह समझ में आया होगा कोई confusion नहीं हुआ होगा okay so next question देखते हैं now guys इस question को देखें आप तो एक बात आप याद रखिए जब भी हमारे जो priority order होता है सबसे ज़्यादा functional group जो भी हम chain जो select करते हैं उस तरह से select करते हैं कि जो हमारा main chain है याने parent chain या longest chain जो select करेंगे उसने सबसे पहले हम functional group को present होना चाहिए priority है अगर दो chain ऐसी है जिसमें functional group present है दोनों दिख रहा है उसके बाद हम priority देते हैं multiple bonds को right guys multiple bond में या तो triple bond या double bond इन दोनों के बीच में ऐसी कोई preference नहीं है जो longest chain होगी right तो I in अगर ये भी दोनों में common आ रहा है उसके बाद में हम number of carbon वाली chain देगे याने जो longest chain होगी I hope आपको ये चीज़ है समझ माई होगी और अगर इसमें भी ये चीज़ नहीं ये common आ रही है carbon सेम है तो आप cyclic compounds में जो में nomenclature होगी उसमें देखेंगे फिर हम रिंग को prefer देते हैं ये आपका basic था अगर इसको आप में देखें अब इसको nomenclature करें तो longest chain आपकी किस्ते कौन सी बनेगी या तो आप ये जो OHI group होना चाहिए तो या तो आपकी ये वाली chain बन सकती है जिसमें 1,2,3,4,5,6,7 आ रहे हैं या आप ये वाली select कर सकते हैं ये same है उपर या नीचे तो 1,2,3,4,5,1,2,3,4,5 carbon की chain आ रहे हैं तो इसमें 7 थे इसमें 5 थे लेकिन मैंना आपको बताया दोनो ग्रूप में OH तो आ रहा है लेकिन multiple bond को preference देंगे याने जो shaded reason है ये वाली आपकी longest chain होगी right guys so again इसको आप नाम कैसे करेंगे again वही होगा मैंना आपको बताया preference तो याने preference हमेशा OH से start होगी one then ये two three four and again five so इसका जो नाम होगा आप parent chain का अगर नाम लिखने पहले तो कैसे लिखेंगे याने parent hyphen three three पे in है right guys so hyphen hyphen three in hyphen one पे all है right guys so ये तो आपकी main chain का नाम हो गया right guys आपको I hope देंगे ये confuse मत हो एक परसेंट आप ये मानके चलिए कि ये alken का नाम है अगर ही मैंने आपको बताया था alken का नाम लिखिए जो main chain है उसके बाद all जोड़ दिए अगर उसमें unsaturation है तो आप alken का नाम लिखिए उसमें all जोड़ दिए ये हड़ जाएगा तो alken का नाम क्या होगा और मैं all हटा दूँ alken का नाम क्या है पैंटीन पैंट थ्री इन है याने पैंट थ्री इन तो आप का आ गया हाइफन वन पे ओल आ गया आई होप आपको ये समझ में होगा नाम ब्रांच क्या है ब्रांच एक तो ये वाली है वन टू थ्री एन फोर कार्बन की चीन याने ब्यूटाइल गूरूप जुडगे अलफाबैटिक ओर यूज करेंगे इसमें बताया था मैंने आपको याने थ्री ब्यूटाइल हाइफन फोर मिथाइल पैंट थ्री इन वन ओल यह होगा इसका नाम आपको आपको चाहाईस समझ में होगा इस कुश्चन को अगर आप देखें तो जो लोंगेस चेन हम कैसे से करेंगे जोuğ जो चेन बन सकती है सबसे पहली तो यह बन सकती है जिसमें 12345 carbon की चेन है लेंगे तो यह भी 5 carbon की चेन होगी लेकिन क्यूकि इसमें-हीन है तो हम इसे प्रिफर कर रहें डही है 6 & 7 carbon की chain है, दोनों में ही unsaturation है, और मैंने आपको बताया था कि पहले functional group को preference देंगे, उसके बाद multiple bond को preference देते हैं, और अगर ये भी same है, तो number of carbon in the chain को prefer करेंगे, याने multiple bond दोनों में है, लेकिन इसमें क्योंकि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbon की chain है, इसमें सिर 5 है, इस वाली chain को prefer करेंगे, right, तो इसका नाम कैसे होगा, main chain का नाम कैसे लिखेंगे, आप suppose order करें, 1, 2, 3, 4, 5, 6 & 7, main chain का नाम क्या हो जाएगा, heft, right, heft, hyphen 5 आइन, मैंने आपको बताया था, alkyne है तो main chain plus all, alkyne main chain है तो alkyne का नाम plus all, याने in this case, अगर alkyne का नाम है, तो alkyne plus all, तो similar होगा, बस ही होगा, यह हट जाएंगे, इसमें, again, इसका नाम कैसे लिखेंगे आप, heft 5, heft, 7, air, 5, iron, right, again, यह तो alkyne का नाम गया, और all लिख सकते हैं, hefty now all, या again, i-1 all लिख दे, confusion हमें ही नहीं होगा, again, अब ब्रांच का नाम लिखेंगे, तो ब्रांच आपकी यह है, तो इसका नाम क्या हो गया, 3 carbon पर जुड़ा है, तो 3-isopropenyl, right, isopropen है, इसका नाम, isopropen को मैंने बताया, end में, यह अटा के oil जोड़ दी, यह तो isopropenyl, तो इसका नाम हो गया, 3-isopropenyl, heft, 5, iron, 1, all, right, guys, अब तक तो हम वे alcohol के group पढ़ते आए, जिसमें सिर्फ एक OH hydroxyl group जुड़ा हुआ था, now what if, more than one OH आपके group जुड़े हूँ, now guys, for example, मैं just FYI एक normal chain ले रहा हूँ, right, और इसमें यह carbon chain है कोई, और इसमें एक OH group यहाँ जुड़ा है, और एक OH group यहाँ जुड़ा है, right, guys, तो अब इसमें number of, जो आप main chain select करेंगे, आप जो parent chain select इस तरह से करेंगे, कि जो दोनों के दोनों hydroxyl groups हैं, वे आपकी parent chain से direct attached हो, मतलब, याने जो OH है, उनसे जो लगेवे carbon हैं, जिसे हम alpha carbons बोलते हैं, वो याने इसमें alpha carbon या या यह बोल सकते हैं, जिन carbon से direct OH attached हैं, वो main जो carbon chain में attached हो, right, और अगर more than two, और सबसे पहले जो attached हो और बाकी का जो आपका है, उससे मतलब नहीं है, लेकिन अगर आप इस case में देखें, तो longest chain जो आपकी होगी, वो सिर्फ यहां तक नहीं, यह भी होगी, और OH इसमें दोनों attached हैं, जहां तक आपकी chain बन रही है, लेकिन गाईज, अगर in some cases, suppose जैसे आप यह मान के चलें, कि two OH groups हैं, more than two, आप दो को तो हमेशा एक point line में लाई सकते हैं, लेकिन अगर, suppose इस तरह से जुड़ा है, right guys, तीन OH groups हैं, तब अगर आप देखें तो longest chain अगर आप select करेंगे, और यह दो OH आ रहे हैं, right, लेकिन अगर आप इस chain को select कर रहे हैं, जिसमें यह OH आ रहा है, तब यह left out रहे रहे हैं, यानि कैसे, और अगर आप इस chain को देख रहे हैं, तो इसमें यह रह गया, तो guys, in cases में आपको या इससे भी ज़्यादा OH होंगे, अगर possible होगा, तो जितने maximum OH जो groups हैं, वो आपकी longest chain में आना चाहिए, longest parent chain के part होने चाहिए, मतलब जो इनसे जुड़ेवे carbons हैं, OH की या alpha carbons, वे आपकी main carbon chain में आने चाहिए, और बाकी के जो left out रह जाएंगे, वे as a prefix use होंगे, याने hydroxy की तरह है, जैसे आप normal chlorobromo यूज़ करते हैं, examples देखेंगे, और आपको और clear हो जाएगा, तो इस तरह से आप use करेंगे, so questions देखते हैं, basic से start करते हैं, ताकि हम नाम होगा, और हाँ, एक guys, और क्योंकि अब तक हम alkane plus all यूज़ करते आ रहे थे, एक carbon के लिए, या alkane, right, all, यह आप कह सकते हैं थे कि alkane, 1 all या 2 all या n all कुछ भी, now in this case guys, आपको यह हो जाएगा, alkane plus dye all, 3 OH हैं, अगर एक carbon chain में आप आ रहे हैं, मलब यह जो dye हैं, वे dye हैं, जितने OH उस main chain में आ रहे हैं, right, तो अगर इस case में यह second case है, अगर यह chain मेंने select करी है, तो dye all होगा, क्योंकि यह एक hydroxy में यूज हो रहा है, right, so अभी question देखेंगे, और समझ माझा जागा, 3 carbon main chain में तो try all, 4 आ रहे हैं, तो tetral, right, तो question देखते हैं, अगर इस case को देखें, तो देखते हैं कि जो OH, दो OH ग्रूप present है, और हमने देखा था कि जो OH ग्रूप है, हमें carbon chain अगर दो OH ग्रूप हैं उसमें, तो उस तरह से present करने हैं, कि जो दोनों OH के carbons हैं, जिस प्रेट हैं, पर सेम carbon main longest chain पर आए, right, तो कुछ इस तरह से longest chain बल रही है, दोनों OH ग्रूप present हैं, जो बाकी का जो ये ग्रूप है, ये आपका substitute की तरह है, या ब्रांच की तरह है, अब नमबर जो करेंगे, इस तरह से करेंगी, जो हॉइड ग्रूप से हैं, lowest possible number आए, तो इस case में देखें, ये 1, 2, 3, 4, 5, 6 आ रहा है, क्योंकि अगर नीचे से करते हैं, तो OH जो पहला है, वो थर्ड पर आता है, 1, 2, 3, right, तो ये सही है, तो इसको नाम, जो parent chain का नाम लिख लिएतने पहले तो कितना है, hexane की chain है, तो यहाने guys, कोई hexane ही है, hexane, right, E आ जाएगा, क्योंकि diol में D है, दोनों वोविल नहीं है, hexane-24, 2,4 diol, right, so branch का नाम क्या हो जाएगा, थर्ड पोजिशन पे isopropyl group जुड़ा है, right, 3 isopropyl, hexane, 2,4 diol, right guys, यह question और देखते हैं, again guys, इसमें अगर question को देखें आप, तो दो OH group present है, तो आपको longest chain कुछ इस तरह से select करनी है, जिसमें functional group को preference दी, multiple bond, आपको क्योंकि इसमें multiple bond है, मैंने आपको बताया था, जो आपको preference होती है, functional group, then, multiple bonds, then number of carbon की chain होती है, और then अगर दोनों same है, तब ring को मैं prefer करते हैं, यह case हम ring वाले case में देखेंगे, इस case में अगर आप देखें, तो number of multiple bond, या तो मैं इस तरह से select कर सकता हूँ, in fact, इसी तरह से select होगी, क्योंकि दोनों OH इसी group में present हो रहा है, right guys, तो यह वाली आपकी जो है, यह main carbon की chain हो जाएगी, तो अब इसका normal creature में किस तरह करूँगा, preference हमेशा OH को पहले होगी, तो again, number यहां से होगा, यहां से start नहीं होगा, in fact, यहां से क्योंकि अलकाइन बन पहारा था बावजूद इसके, क्योंकि हम functional group को पहले preference देते हैं, याने 1, 2, 3, 4, 5 and 6, तो again इसका नाम कैसे लिखेंगे हम, आप देखें, पहुज करके, 3-isopropenyl, right, 3-isopropenyl, right guys, so hexa hex 5, iron, 5 पे iron जुड़ा है, और hyphen 2,4, 2,4 die all, right guys, I hope आपको समझ माया होगा, यह आपकी branch हो गई, और यह आपका main carbon की chain हो गई, branch, right guys, now guys, इस question को देखें, आप देख सकते हैं, इसमें 3 OH group present है, तो आपको इस तरह से करने चाहिए, select कि जिसमें maximum number of, जो OH groups है, hydrocell groups है, उस chain में आई याने, उसके carbon, right, so अगर आप देखें, तो longest chain मेरी यही बन रही है, जिसमें 3 के 3 OH groups के जो alpha carbon है, वो मेरी main chain है, उसमें आ रहे है, again, यह same similar question हो गया, जैसे पहले था, now guys, आप इसमें अगर देखें, तो number या तो इस तरह से डाल सकते हैं कि नीचे से, जिसमें 1, 2, 3 आएगा, right, 4, 5, 6, 7 and 8, या आप उपर से link डाल सकते हैं, जिसमें, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sorry, 7, 8 and 9, यह, आपका यह miss हो गया मेरा, 8 and 9, 9 की chain है, नीचे से इन दोनों में से कौन से preferable है, अगर आप देखें, तो जो OH groups हैं इसमें, पहला 3 पर आ रहा है, क्योंकि राइट, दूसरा, 4, अगर नीचे से, दूसरा 6 पर आ रहा है, और फिर 7 पर, 3, 6 and 7, अगर उपर से देखेंगे तो याने पहला आ रहा है 3 पर, तो इसमें कौन से preferable है, तो देखेंगे आप 3, 3 cancel हो गया, अब इन दोनों में देखेंगे तो 4 lowest है, याने उपर वाला prefer होगा, आगे हमें देखने की ज़रती नहीं है, राइड गाइस, जो उपर वाली नमबरी के हैं, हम उसे यूज करेंगे, अगें इसका नाम करिए, मेंचेन को देखें, 9 की है, तो कोई एनसेटरेशन नहीं है, तो नोनेन, अगें 3, 4, 7 पर है, आल्स तो 3, 4, 7 हाइफन, ट्राइ आल्स, अब ब्रांच की बारी आई है, आता है, इथाइल का, और मिथाइल का, एम बाद में आता है, तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे, स्टार्टिंग इसकी जो ब्रांच होगी, तो 5 पर हाइफन इथाइल जुड़ा है, और 4, 6 पर डाइ मिथाइल जुड़े हैं, और यह आपका नाम हो जाएगा, राइड गाई जीतने भी हमने question करें, दो OHK, थ्री OHK या उससे भी ज्यादा के मलब, जो हमने question करें, सब में जो OH हैं, आपकी parent chain में आ रहे थे, इस तरह से हमाई chain बन पा रहे थी, अगर इस question में देखें, तो जो आपकी parent chain है, या तो मैं अगर दो OH को select करूँगा, तो इस तरह से बना सक सकता हूँ, right, या मैं इस तरह से select कर सकता हूँ, इसमें भी एक OH रह गया है, या मैं इस तरह से select कर सकता हूँ, लेकिन in all cases, जो मेरे एक OH है, वो रह रह रहा है, इसको nomenclature में आपको बताया, कि सबसे पहले जो आपका preference order होता है, आप functional group का होता है, function group में हम के बाद, आप देखेंगे, multiple bonds अगर present है, अगर वो भी nullify हो रही है, उसके बाद हम देखते है, number of carbon chains की, नई guys, अगर आप इसमें देखें, जो हमारी longest chain बन रही है, इसमें ये वाली chain बन रही है, क्योंकि जैसे जो number होंगे, lowest OH से start होंगे, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, अगर आप ये वाली select करते हैं, या ये वाली करते हैं, देखें तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 आ रहे हैं, अगर इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6 आ रहे हैं, तो ये longest chain आपकी बनेगी, तो आपकी main chain तो ये होगी, उसका नाम करन कर दे, 7 की है, कोई saturation नहीं है, तो heptain, 1 और 5 पे die all आ जाएगा, ये जो आपकी chain है, ये parent chain की तरह use हो रही है, तो अगर आप इसका now and culture करेंगे, तो again किस तरह करेंगे, क्योंकि आप ये guys, आप ये याद रहें कि इसमें जो होगा, जो branch है ना, ये इस तरह से start होगी, तो कैसे होगा, ये नाम होगा, यहाँ से, जब भी branch में use होगे, आपका OH ग्रूप, तो जिस नंबर से branch होगी है, वहाँ से counting start होगी, तो इसका जो नाम कैसे होगा, फोर्थ पोजिशन पर जुड़ा है, क्या, 2-Hydroxy, 2-Carbon की chain है, इत्थाईल, ये तो आपका नाम क्या होगया, I hope आप जो main में समझाना चारों, वो समझ गए होगे होगे आप, कि 4-Hydroxy, 2-Hydroxythyl, Heptane, 1-5-Diol, इसी तरह के जो questions आते हैं, यही मदब बनते हैं, Same rules apply होगे, कि अगर 3-Carbon की chain है, 4-OH हैं, और अगर suppose 1-OH में यहां जोड़ देता, तो यह ट्राइयोल आ जाता है, आपे 1-5-6 ट्राइयोल आ जाएगा, और यह हाइड्रोक्सी होगा, यह भी पोसिबिल है, कि main carbon chain में आपके 3-OH हैं, और जो बाहर ब्रांच हैं, उसमें 2-OH है तो यानि 2-Di-Hydroxy-Thial हो जाया गया हैं, तो same way logic है, इन सब के पीछे, right guys, now यह तो था guys हमारा, जितना हमने पढ़ा, aliphatic के बारे में, अब हम पढ़ते हैं, cyclic जो होते हैं, alcohols, right guys, now, guys, cyclic जब भी आप alcohols देखेंगे, अगर suppose कोई ring है आपकी, यह, कुछ इस type के हो सकते हैं, जिसमें ring पे आपके direct OH attached है, right, या आपके जो ring है, उस पे direct OH attached नहीं है, right, यानि जो इसका main alpha carbon है, वो आपके main ring पे नहीं है, अगर ring पे आपका जो यह attached है, तो इसको आप कैसे लिखेंगे, again, same है, alkane मानके चलें आप इससे 3 carbon की chain, जो आप बोलते हैं, इससे cyclopentane है, तो cyclopentile आ जाएगा, right, प्रोप, प्रोप है, मैं गलत बोल गया, पेंट है, तो प्रोप, प्रोपेन, ओल आता, प्रोपेन वन ओल या प्रोपेन ओल, राइट, नमबर यहाँ से चला, क्योंकि यह 3 carbon की chain है, तो आप कैसे लिखेंगे इसके, साइक्लो, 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 प्रोपेन, प्लस ओल, तो यह एट जाएगा, तो साइक्लो, प्रोपेन ओल आ जाएगा, right, ओप, आपको समझ में आया होगा, अगर वो OH डारेक्ट अटेज नहीं है, आपके रिंग से, तो उसमें 3 केस बन सकते हैं, जो जनरली आपके किसी भी गुरुप्स के साथ अटेज होते हैं, कि अगर नंबर ओफ कार्बन्स जो हैं, रिंग पे जादा है, नंबर ओफ कार्बन्स, देन आपका जो में अलिफेटिक पार्ट है, चेन का, या दोनों पे जो कार्बन हैं, वो सेम है, या जो रिंग पे जो नंबर ओफ कार्बन्स हैं, वो लेस हैं, अभी आद रखें, मैंने आपको अभी बताया था कि सबसे ज़्यादा प्राइरटी फंक्शनल ग्रूप की होती है, उसके बाद हम जो मल्टिबल बोन है, उसको प्रिफरेंस देंगे, उसके बाद नंबर ओफ कार्बन्स को देते हैं, और उसके बाद रिंग वाले स्ट्रक्चर्चर्स को, है तो नौघ मेंटर वाट, अगर यह आद रहें, यह जब मैं मानकर चल रहा है, कि सबस्रक्चम्ण इसकन हम एक एक स्ट्रक्चर्स को पकले को और इसंग्ण जाओंग सतोगारओव만? तो उसके नाम से cyclopentane होगा, I hope आप confused हो रहे हैं, I think I hope, I mean confused हो रहे हैं, मैं आपको एक question से दिखाता हूँ, आपको one by one समझ भाएगा, आप यह question देखें, जैसा भी आपने देगा, यह OH, अगर आप इसमें देखें, तो number of carbon इसमें ring में 3 हैं, लेकिन इसमें जो aliphatic part है, यह aliphatic part होगा है, योगि OH डारेक्ट की से इसमें सिर्फ एक carbon है, Now, मैंने आपको बताया था, functional group की preference सबसे ज़्यादा होगी, तो यहाने functional group जिस carbon में है, वो हमारा parent chain हो जाएगा, जो हम यह सब load ले रहे हैं, यह सब parent chain के हिसाप को मान रहे हैं, और यह बाकी का पार्ट है यह आपका substitute की तरह काम आएगा, यहाने, तो यह क्या होगा, one यहा से account करेंगे हम, तो कैसे होगा, cyclopropanil, right, cyclopropanil, methanol, right guys, now अगर कुछ इस तरह से मेरा group आ जाता, OH, तब क्या करेंगे, again guys, आप देख रहे हैं कि तीनों में, तीन कार्बन है, suppose यह तो सेम ही हो गया, suppose आप यह मान के चलें, कि इसमें यह OH है, again, तो इसमें भी one, two and three कार्बन है, मैं दो बारा से कर देता हूँ, तो one, two, three, right, यह है, तो आप देखें, इसमें रिंग में one, two and three कार्बन है, अगे, chain में भी one, two and three कार्बन है, लेकिन फंक्शनल, तीन कार्बन दोनों में तो है, लेकिन फंक्शनल ग्रूप कि इसमें है, इसमें, तो यहाने parent chain आपकी यह हो जाएगी, तो क्या लिखेंगे आप इसको, अगेन वही, cyclopropanile, तो क्या हो जाएगा इसका नाम, lowest possible number जोडेंगे इसको, main chain हो जाएगी, यह, one, two and three, right guys, क्योंकि आप यह मान के चली guys, क्योंकि OH इसमें आप इसमें मान के चल रही है, यह substitute नहीं है, अगर substitute होता तो हम यहां से counting करते हैं, जैसे मैं आपको पिछले example में बताया था, तो क्या हो जाएगा, cyclopropanile, propane, one all, right guys, again इसमें तेखें आप, तो इसमें देख पा रहे होंगे, वही, कि जो number of carbon है, OH इसमें रिंग में जुड़े हैं, तो one, two, three and four carbon की chain है, अगरें जो आपकी main aliphatic part है, वो one, two, three, four, five, six, seven, eight carbon की chain है, लेकिन आप क्योंकि functional group जिस पार्ट में है, वो parent chain, parent chain या parent ring मानी जाएगी, तो इसका नाम क्या होगा, numbering यहां सो होगी, one, two, three, two, three, three octanile cyclobutanol, right, या इसको cyclobutanol भी कर सकते थे, so right, so I hope guys आपको इस चीजे different, different जो मैं बता रहा हूँ, वो समझ मा रहे होगी, बस आपको वो ही जो main बता है कि functional group का preference पहले है, then multiple bonds का और उसके बाद सब चीजे, right, now guys इस question को करें, आप देख पा रहे हैं कि जो OH group है, उसमें मेरा यहां पे present है, और कोई OH group present नहीं है, तो इसका मैं जो nomenclature करूँगा, again 1, 2, 3, यहां से start होगा, 1, function group उसके बाद फिर हम multiple bond की preference होती है, तो यहांने multiple bond यहां पे 2 यहां से number start होगा, 3, 4, 5, 6, right guys, so यह आपका होगा, अगर उसका nomenclature क्या लिखेंगे, जो main chain है, उसका नाम क्या हो जाए, guys, cyclohexane, hexa, 2 और 4 पे, in है, 2, 4, diene, hyphen, 1, all, या simple all भी लग सकते, dienol, branch का बात आई, एक तो branch यह है, एक branch यह है, और एक branch यह है, तो alphabetic order में लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा, 6, hyphen, ethyl, right, hyphen, 3, isopropyl, hyphen, 5, methyl, right, and hyphen, यह, cyclohexa, 2, 4, diene, 1, all, right, guys, so I hope आपको अब तक यह चीज़े सहन में आई होगी, अब जो cyclic carbon में अगर, suppose, again, यह, अगर में ले लू, तो, वही same question हो जाएगा, guys, आप इमान के चलिए कि 1 and 2 दोनों OH को limited number देने है, 2, 3, 4, 5 and 6 आजाएगा, right, guys, so, इसका नाम क्या हो जाएगा, cyclohexane, right, hyphen, 1, 2, die, all, right, guys, so, यह basic question है, एक question और करिए, यह बहुत ही अच्छा question है, यह question करिए, guys, I hope आपको यह bicyclo compound है, याने bridgehead bicyclo compound, right, तो, I hope, guys, just आपको एक ऐसे question दे दिया, अगर आपको इसमें confusion होगा bridgehead में, तो bridgehead की बार वीडियो देखें, आप प्रोपर उसका नोमन के लिए चा, right, guys, लेकिन जिन लोग को idea है, तो मैंने just उसके उनकी practice के लिए यहाँ पे लिख दिया है, तो आपको पता है, bridgehead का जो भी number होगा, हमेशा bridgehead compound होगा, respective of those groups, हमेशा bridgehead 1 से होगा, और इस तरह से होगा, जो आपका OH group है, जो main functional group है, वो lowest possible पे होगा, तो 1, 2, 3, and 4 आ गया, right, guys, तो again 5, 6, and 7 आ जाएगा, तो जो, I hope, जिन लोग को idea है, इनका, मैं बताएगे, इसके बाद, guys, benzene पे जो rings पे जो जुडते हैं, उनका देखेंगे, questions, तो उसका नाम क्या होगा, guys, 5 पे bromo है आपका, right, bi-cyclo, यह हो जाएगा, तो bi-cyclo किस पे है, होगा, 2.2.1 haptane to all, right, guys, जिनको नहीं idea है, guys, एक बाद वो देखें, मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ, कि 5 पे bromo है, right, bi-cyclo, यह बड़ी वाली ring में 2 है, तो 2, छोटी वाली, दूसरी ring में भी 2 कार्बन सा, इदर 2, यह count नहीं करते, इदर, इस वाली जो ring में 1 है, bridge head count नहीं होगे, तो 1, अगें 7 member की ring है, 7 और 2 पे all है, तो all है, right, guys, now, अब यह हो गया, guys, benzene derivatives को क्या करेंगे, guys, जब भी आपके benzene पे OH जुड़ा होगा, तो इसमें जब आपको पता है, benzene के जो aromatic compound के derivative होना है, उसमें different हो जाता है, तो जब भी OH जुड़ा होगा, guys, इसको आप phenol बोलेंगे, कुछ benzenol और कुछ इस टाइप से नहीं, phenol बोलेंगे, phenyle group मान के चलते हैं, यहाने अगर benzyle पे कोई भी derivative होगा, तो phenol मान के चाहिए, suppose OH है, यहाँ पर CS3 जोड दिया, और यह guys उस case में है, जब आपका OH group directly attached है, benzyne से, for example, अगर suppose यह कुछ मेरा जो compound है, कुछ इस तरह से होता, right, तब आप यह नहीं मान के चलते, right, तब आप क्या करते, यह main ring है, आपकी one हो जाएगी, तो इसमें क्या हो जाएगा, phenyl methanol हो जाएगा, right, तो तब यह आपका एक substituent की तरह काम आ जाएगा, लेकिन इस case में direct attach होना चाहिए, तो यह क्या होगा, तो one यहाँ पर number देंगे, हमेशा one, two, तो two methyl phenol, यह इसको आप क्या लिख सकते हैं कि group है यह test, तो ortho metaparaporation होती है, तो यहाने ortho methyl phenol, right, similarly अगर आप इनका नाम करना चाहें, तो OH यहाँ CS3 है, तो one, two, three methyl phenol, यह ortho metamethyl phenol, अगे इन यहाँ पर होता तो पर हो जाता, similarly अगर groups कोई attached है, मैं आपको बता देता हूँ, phenol है, उस पर suppose nitro NO2 attached है, तो आपका क्या लिखेंगे, one, two and three, तो three nitro, nitro NO2 जब भी attached होगा guys, किसी में हमेशा substituent की तरही use होता है, सबसे कम preference होती है, in fact halide भी attached है, तो halide माने जाएंगे nitro, तो आपका substituent ही माना जाता है, तो यह क्या हो जाएगा, three nitro, phenol, तो guys इस type से आपकी no-man के लिखेंगे होती है, बेंजीन की, याद रखेंगे अगर main यह जब है, जब OH डारेक्टर है, नहीं attached है, तो phenyl methanol यह substituent की तरह यूज होता है, तो I hope आपको यह वीडियो समद्ध मा आई होगी, thank you so much for watching, right guys, like, share and subscribe, bye